नमस्कार दोस्तों, चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे डिसमिल के विषय में कि एक डिसमिल कितना होता है या फिर पाँच डिसमिल कितना होता है, छः डिसमिल कितना होता है। अक्सर जब हम ज़मीन लेन देन की बात करते हैं तो वहाँ पर डिसमिल के विषय में ज़रूर सुनते हैं, तो हमको डिसमिल का ज्ञान होना भी बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो आपको डिसमिल के विषय में बिल्कुल समझ में आ जाएगा और आपको फील दिला दूंगा, महसूस दिला दूंगा कि एक डिसमिल ज़मीन कितना होता है। उसको हम वर्ग फीट में बदलेंगे, वर्ग गज में बदलेंगे, वर्ग मीटर में भी बदलेंगे, ठीक है। तो अगर इस वीडियो को आप देखते हैं तो ये सारा चीज़ क्लियर हो जाता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको याद करना पड़ेगा कि एक डिसमिल बराबर, एक डिसमिल बराबर होता है एक हजार वर्ग कड़ी, ठीक है। एक डिसमिल जमीन कितना होता है? एक हजार वर्ग कड़ी। भाई कड़ी यहाँ पर क्या है? अक्सर जब आप कोई अमीन या lekhpal को अपना घर बुलाते हैं ज़मीन मापने के लिए, तो वह अपने साथ एक चेन लेकर के आता है, एक जरीब लेकर के आता है। जरीब प्रायः इस प्रकार होता है, ठीक है। इस तरह से छल्ला लगा हुआ रहता है, फिर यहाँ पर एक कड़ी लगा रहता है, फिर छल्ला लगा हुआ रहता है, फिर एक कड़ी, ठीक है। इस तरह करके वो जरीब रहता है, लोहे का बना होता है, ठीक है, इस तरह करके रहता है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ का जो लेंथ है इसको बोलते हैं एक कड़ी। क्या बोलते हैं इसको? एक कड़ी, ठीक है। तो ये जरीब है, क्या है? जरीब है। और ये जरीब में कुल सौ कड़ी होते हैं। जैसे यहाँ से यहाँ तक एक कड़ी है, फिर यहाँ से एक कड़ी, दो कड़ी हुआ, फिर तीन कड़ी, चार कड़ी, इस तरह करके सौ कड़ी का एक जरीब होता है। तो जब भी आपको मौका मिले तो आप देख लीजिएगा कि एक कड़ी कितना होता है। हालांकि एक कड़ी जो है, एक कड़ी जो है, एक कड़ी बराबर होता है सेवन पॉइंट नाइन टू इंच, ठीक है। ये नोट कर लीजिएगा आप, ठीक है। सेवन पॉइंट नाइन टू इंच, लगभग आठ इंच के लमसम एक कड़ी होता है, आठ इंच। तो आप महसूस कर लीजिए, अनुमान लगाइए कि आठ इंच कितना होता है। जैसे मार्कर कितना है, पाँच इंच का है, ठीक है। तो इससे और थोड़ा सा आधा मार्कर और काट करके अगर जोड़ देंगे तो उतना का लगभग एक कड़ी होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर वर्ग कड़ी क्या है। कड़ी तो आप जान गए कि कितना होता है, लगभग आठ इंच का होता है एक कड़ी। तो वर्ग कड़ी यहाँ पर क्या इंडिकेट करता है, ठीक है। अक्सर जब हम क्षेत्रफल निकालने की बात करते हैं, कोई एरिया जब कैलकुलेट करते हैं तो वहाँ पर वर्ग लगाना पड़ता है।
अगर हम मीटर में निकाल रहे हैं क्षेत्रफल को तो वर्ग मीटर बोलते हैं। फीट में अगर छत वगैरह जब ढलाई होता है तो छत को हम लोग स्क्वायर फीट में निकाल करके कैलकुलेट करते हैं कि भाई इसमें कितना मटेरियल लगेगा, तो वहाँ पर वर्ग फीट काम करता है, ठीक है। तो वर्ग वर्ग आता है, इसका मतलब क्या है, क्या वजह है इसका, तो चलिए इस वीडियो में हम इसको भी क्लियर कर देते हैं आपको। देखिए वर्ग कड़ी है, वर्ग कड़ी यहाँ पर कितना है, एक हज़ार वर्ग कड़ी है। लेकिन सबसे पहले आप जानिए कि एक वर्ग कड़ी कितना होता है। अगर आप एक वर्ग कड़ी के विषय में जान गए कि कितना होता है तो एक हज़ार वर्ग कड़ी है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो देखिए एक वर्ग कड़ी कितना होता है, एक कड़ी इधर, एक कड़ी ऐसा, एक कड़ी ऐसा, एक कड़ी ऐसा, ठीक है। तो एक वर्ग का निर्माण हो जाता है। क्या चीज़ का निर्माण हो जाता है, वर्ग का। आ, ऐसा वर्ग जिसमें चारों भुजाएं जो हैं कितना कड़ी का होगा, एक का कड़ी का होगा। चारों भुजाएं, इधर भी एक कड़ी, इधर भी एक कड़ी, ठीक है, चारों तरफ एक एक कड़ी, ठीक है। और एक वर्गाकार होगा ये, ठीक है। इधर नब्बे डिग्री का कोण सब में बनेगा, दो संगत भुजाएं के बीच में नब्बे डिग्री कोण बनेगा, ठीक है। तो इसको बोलेंगे हम एक वर्ग कड़ी। क्या बोलेंगे, एक वर्ग कड़ी, ठीक है। वैसा वर्ग जिसमें चारों भुजाएं एक कड़ी हो तो वैसे घिरे हुए क्षेत्र को हम लोग कहेंगे एक वर्ग कड़ी। एक वर्ग कड़ी, समझ में आया? एक कड़ी यहाँ, एक कड़ी इधर, एक कड़ी इधर, एक कड़ी इधर, ठीक है। एक वर्ग का निर्माण होगा और उस घिरे हुए क्षेत्र को क्या कहेंगे हम लोग, एक वर्ग कड़ी। तो यहाँ पर बात किया जा रहा है एक हज़ार वर्ग कड़ी का, ठीक है। तो इसी तरह से, इसी तरह से एक वर्ग कड़ी और रहेगा तो हो जाएगा दो वर्ग कड़ी हो जाएगा, फिर तीन वर्ग कड़ी हो जाएगा, चार वर्ग कड़ी हो जाएगा, पाँच वर्ग कड़ी हो जाएगा, छः वर्ग कड़ी हो जाएगा, सात हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हज़ार एकक वर्ग कड़ी का अगर बनाएंगे क्षेत्र तो वो मिल करके एक हज़ार वर्ग कड़ी बनाएगा और एक हज़ार वर्ग कड़ी का मतलब एक डिसमिल वो ज़मीन हो जाएगा। तो ये हम वर्ग कड़ी में बात किए, ठीक है। किसमें बात की हम लोग, वर्ग कड़ी में। अब हम लोग जानेंगे कि वर्ग फीट में कितना होता है। वर्ग कड़ी में तो एक हज़ार वर्ग कड़ी होता है एक डिसमिल में, लेकिन वर्ग फीट में क्या कितना होता है ये भी हम लोग जानेंगे। तो देखिए इसको मिटा देते हैं, ये चीज़ आपको नोट कर लेना है, ठीक है। ये चीज़ आपको नोट कर लेना है कि एक डिसमिल में एक हज़ार वर्ग कड़ी होता है। अच्छा, आप ये भी जान जाइए कि जब एक कड़ी में seven point nine two inch होता है तो एक कड़ी में, एक कड़ी में zero point six six feet होता है, ये फुट इसको बोलते हैं, ठीक है।
एक कड़ी में कितना होता है? 0.66 फुट। ये भी आपको ध्यान में रखना ज़रूरी है, ठीक है, कि ये कड़ी में 0.66 फुट होता है। ये चीज़ आप निकाल सकते हैं, जैसे 7.92 इंच है, ठीक है, 7.92 इंच है। अब इसको आप फीट में बदल लीजिए, क्योंकि 12 इंच में कितना होता है, एक फुट होता है, तो आप उसको बदल सकते हैं, ठीक है। अच्छा चलिए, हम लोग वर्ग कड़ी से हम लोग किसमें बदलेंगे, वर्ग फुट में बदलेंगे। तो कैसे बदलेंगे, एकदम आसान तरीका इसमें बताएंगे, आपको ध्यान से समझना है। देखिए यहाँ पर एक हज़ार वर्ग कड़ी जो लिखा हुआ है, इसको हम लिख सकते हैं एक हज़ार गुने में एक वर्ग कड़ी, एक वर्ग कड़ी, क्योंकि एक हज़ार का गुना अगर एक वर्ग कड़ी से करेंगे तो एक हज़ार वर्ग कड़ी हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ तो आप जान ही रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, एक हज़ार गुना एक कड़ी का स्क्वायर, एक कड़ी का स्क्वायर, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पर हिंदी में लिख दिए थे इसीलिए वर्ग कड़ी लिखना पड़ा, अगर हम इंग्लिश में इसी चीज़ को लिखते हैं तो हो जाता एक हज़ार लिंक स्क्वायर, इस तरह से भी लिखते हैं हम लोग, ठीक है। जैसे फिर कैसे लिखते हैं, एक हज़ार मीटर स्क्वायर, लेकिन अगर इसी चीज़ को हम हिंदी में लिखेंगे तो लिखते हैं एक हज़ार वर्ग मीटर, वर्ग मीटर। जो यहाँ पर जो स्क्वायर देते हैं, वर्ग देते हैं, ठीक है, ये हम पहले लिख देते हैं, लेकिन अगर शॉर्टकट में लिखेंगे तो स्क्वायर इसी में ऊपर में लग जाता है। तो उसी तरह से यहाँ पर वर्ग कड़ी है, यानी कड़ी का स्क्वायर है, तो एक कड़ी का स्क्वायर कर दिए, ठीक है। तो इतना करने के बाद में आपको करना क्या है, अब आपको सिंपली यहाँ पर एक मान पुट कर देना है, ठीक है। आप बताइए आप कि एक कड़ी में कितना फुट होता है, 0.66 फुट होता है। कितना होता है, 0.66 फुट। तो यहाँ लिख दीजिए 0.66 फुट, ठीक है। अब इसका है क्या, स्क्वायर। एक कड़ी को हम बदल दिए किसमें, फुट में, ठीक है। तो फुट में वैसे नहीं बदले हैं, हम जानते हैं कि एक कड़ी में कितना होता है, 0.66 फुट, ठीक है। तो एक कड़ी के जगह पर हम 0.66 फुट लिख सकते हैं, ठीक है। तो लिख दिए यहाँ पर। अब यहाँ पर एक हज़ार, ठीक है, अब गुना में, ठीक है, अब कितना आएगा यहाँ पर, अब गुना कर लीजिए, जैसे 0.66 फुट का है स्क्वायर है, ठीक है, तो पहले 0.66 का भी स्क्वायर करना पड़ेगा, ठीक है, 0.66 का स्क्वायर करना पड़ेगा, तो आपको दो बार गुना करना पड़ेगा, छः छः छत्तीस के छः हाथ में तीन, छत्तीस और तीन उनचालीस, छः नौ तीन, फिर छः नौ छः पंद्रह के पाँच हाथ में एक, नौ तीन बारह के तेरह के तीन हाथ में एक, चार, ठीक है। अब यहाँ पर चार अंक के बाद दशमलव है, यानी दो अंक यहाँ पर है, दो अंक यहाँ, दो अंक यहाँ, ठीक है। तो चार अंक के बाद दशमलव बैठाएंगे, एक दो तीन चार, यानी दशमलव यहाँ बैठ जाएगा, यानी गुना करना पड़ेगा कितना, जीरो दशमलव आ जाएगा फोर, फिर कितना है थ्री फाइव सिक्स, ठीक है। अब इतना आया, अब इतना करने के बाद में आपको लिख देना है फुट का स्क्वायर। अब क्या हो गया, ये फुट का स्क्वायर में बदल गया। फुट स्क्वायर को आप लिख सकते हैं वर्ग फुट भी, ठीक है। यहाँ पर जैसे स्क्वायर था तो ये स्क्वायर 0.66 का भी स्क्वायर है और इस फुट का भी स्क्वायर है, तो 0.6 का स्क्वायर करके हम इतना ला दिए, ठीक है। अब फुट का स्क्वायर करके यहाँ पर फुट का स्क्वायर ही छोड़ दिए, ठीक है, या इसको वर्ग फुट भी लिख सकते हैं। अब यहाँ 1000 को गुना इतना कीजिए तो कितना आ जाएगा, 435.6। अब यहाँ फुट स्क्वायर को आप वर्ग फुट भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इतना वर्ग फुट आया, कितना कितना बराबर, एक डिसमिल बराबर, एक डिसमिल बराबर 435.6 वर्ग फुट आता है। ये भी चीज़ आपको नोट कर लेना है, ठीक है। तो ये हुआ दूसरा, ये पहला नोट हुआ और ये क्या हुआ दूसरा। अगर इसी चीज़ को आपको गज में बदलना है कि कितना वर्ग गज जमीन होगा, देखिए यहाँ पर एक डिसमिल में कितना आया था, 1000 वर्ग कड़ी आया था। अब यहाँ एक डिसमिल में कितना आ गया, 435.6 वर्ग फुट आया। तो इसका मतलब वर्ग फुट का मतलब क्या हुआ, यानी वैसा वर्ग, क्या चीज बोले, वैसा वर्ग जिसमें सभी भुजाएं की लंबाई कितना हो, एक फुट हो, एक फुट इधर, एक फुट इधर, एक फुट इधर, एक फुट इधर, तो इधर इससे जो ज़मीन घिरेगा उसको बोलेंगे हम लोग एक वर्ग फुट का ज़मीन, ठीक है। तो ऐसा ऐसा 435, ऐसा ऐसा कितना 435 रीजन रहेगा, क्षेत्र रहेगा, ठीक है, और 435 से भी ज़्यादा, ठीक है, 435 और दशमलव में 6 है, ठीक है, दशमलव में 6 यानी 10 भाग में 6 भाग और, जैसे इसका करेंगे हम 10 भाग, ठीक है, और 10 भाग का फिर छठा भाग लास्ट में, ठीक है, 35 तो रहेगा, ऐसा ऐसा वाला 35 रहेगा। और पॉइंट सिक्स का मतलब कि अगर हम एक वर्ग फुट को हम 10 भाग में बांटेंगे तो 6 भाग और, तो उतना मिलाकर के जो रीजन बनेगा वो एक डिसमिल कहलाएगा, ठीक है। तो ये डिसमिल में हो गया। अब हम लोग इसी चीज़ को बदल देंगे किसमें, गज में, वर्ग गज में। अगर गज में जानना चाहेंगे इसी ज़मीन को कि एक डिसमिल में कितना वर्ग गज होता है तो भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए इसे आप मिटा दे रहे हैं, ठीक है, आप नोट कर लीजिएगा। देखिए आपको एक चीज़ और, और याद रखना है कि एक गज में, एक गज में होता है 3 फुट, एक गज में कितना होता है, 3 फुट होता है, ये भी आपको नोट कर लेना है, ठीक है। एक गज में 3 फुट, हालांकि ये गज आप जानते होंगे इतना होता है लगभग में यहाँ पर, ठीक है, 3 फुट यहाँ से लेकर के वो पूरा हाथ का जो अगला सिरा है, पूरा अंगुली का जो सिरा है वहाँ तक एक गज कहलाता है, 3 फुट।
ठीक है। तो सबका हाथ बराबर नहीं है, इसीलिए इसको फुट में भी जानना हमको ज़रूरी है कि तीन फुट का एक गज होता है। तो देखिए यहाँ पर अब एक डिसमिल में कितना होता है, एक डिसमिल में हो रहा है कितना, चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग फुट हो रहा है। अब इसी चीज़ को हमको बदलना है वर्ग गज में, तो कैसे बदलेंगे? देखिए हम इसको लिख सकते हैं चार सौ पैंतीस दशमलव छः, ठीक है, गुना में एक वर्ग फुट, एक वर्ग फुट लिख सकते हैं, आराम से लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। या वर्ग फुट ना लिख करके हम डायरेक्ट इसको फुट का स्क्वायर भी कर सकते हैं, फुट का स्क्वायर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर फुट का स्क्वायर हम इसको पूरा होल स्क्वायर भी कर सकते हैं, क्योंकि एक का स्क्वायर करेंगे तो एक ही आएगा, ठीक है। और गुना करेंगे कुल मिला करके ये जो आपको दिख रहा है यही चीज़ है, लेकिन इसका रूप केवल बदल गया है। चार सौ पैंतीस दशमलव छः लिख दिए हैं और गुना में एक फुट का स्क्वायर कर दिए हैं, ठीक है। तो देखिए आप क्या करेंगे, अब यहाँ चार सौ पैंतीस दशमलव कितना है, छः है, फिर गुना, अब एक फुट में कितना होता है, एक फुट में यहाँ पर एक गज में तीन फुट होता है, तो एक फुट में कितना होगा, एक बटा तीन गज होगा, नहीं, जैसे कि यहाँ पर एक गज में, एक गज में तीन फुट हो रहा है, ठीक है, यानी हम लिख सकते हैं इसको तीन गुने एक फुट, तीन गुने एक फुट लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है। अब इस तीन को क्या कीजिए आप, इधर मल्टीप्लाई में है तो इधर आ जाएगा डिवाइड में, तो तीन को अगर हम इधर डिवाइड में ले आएंगे तो हो जाएगा एक बटा तीन। तो देखिए एक फुट कुल मिलाकर के हो गया एक फुट बराबर एक बटा तीन गज, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिख देंगे, एक बटा तीन, एक फुट के जगह पर एक बटा तीन गज होता है, इसका कर देंगे स्क्वायर, ठीक है। अभी बदल जाएगा गज में, ठीक है। देखिए यहाँ पर फुट लिखा हुआ था, ये चीज़ गज में चेंज हो गया, गज में वैसे चेंज नहीं हुआ, ठीक है, हम चेंज किए हैं, हो गया चार सौ पैंतीस दशमलव छः गुना में। अब यहाँ स्क्वायर जो है एक का भी स्क्वायर है, तीन का भी स्क्वायर है, गज का भी स्क्वायर है। एक का स्क्वायर करेंगे तो एक आएगा, ठीक है, तीन का स्क्वायर करेंगे तो नाइन आएगा, और गज का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा गज का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आप ये चीज़ भी आप नोट कर लीजिए। हाँ, अभी जो नौ है, ठीक है, चार सौ पैंतीस दशमलव छः जो है, अब इसको नौ से भाग दीजिए, ठीक है, कितना है चार सौ पैंतीस दशमलव छः, तो चार सौ पैंतीस दशमलव छः बटा में है नौ वर्ग गज, गज स्क्वायर को हम वर्ग गज भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर पॉइंट को हटाएंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, नाइन्टी आ जाएगा, कितना आ जाएगा, नाइन्टी। अब इसको काटिए, यहाँ पर आ जाएगा पैंतालीस, और यहाँ पर दो दूना चार, दो एक कम दो, दो सती चौदह और दो अट्ठी सोलह, ठीक, इतना आया। दो एक तीन, तीन आठ सात पंद्रह, हाँ तीन से भी कट जाएगा, पंद्रह तिया पैंतालीस, फिर तीन सते इक्कीस, तीन सते इक्कीस और तीन दूना छः और तीन छक अट्ठारह, यानी सात सौ छब्बीस बटा पंद्रह आया। अब सात सौ छब्बीस को आप क्या कीजिए, पंद्रह से भाग लगा दीजिए, ठीक है, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर हो जाता है तो पंद्रह चौक लेंगे, पंद्रह चौक साठ हो जाएगा, दो और यहाँ पर एक, यहाँ पर बचेगा छः, और पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह अट्ठी एक सौ बीस, तो पंद्रह अट्ठी हो जाएगा एक सौ बीस, घटा दीजिए इसको तो हो जाएगा छः और कुछ नहीं बचेगा, ठीक है, पॉइंट बैठाइए, फिर यहाँ जीरो, फिर पंद्रह चौके साठ कट गया, ठीक है, तो कितना है अड़तालीस दशमलव चार। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं अड़तालीस दशमलव चार वर्ग गज, ठीक है, यानी एक डिसमिल में, यानी एक डिसमिल, एक डिसमिल में अड़तालीस दशमलव चार वर्ग गज भी होता है। अड़तालीस दशमलव चार वर्ग गज, वर्ग गज कहे तो एक गज ऐसे, यानी एक वर्ग बनाना है, ऐसा वर्ग बनाना है जिसमें सबकी भुजाएं क्या हो, एक एक गज हो, क्या हो, एक एक गज, एक एक गज यानी कि तीन तीन फुट हो, तीन फुट इधर, तीन फुट इधर, तीन फुट इधर, तीन फुट इधर, तो ऐसा ऐसा अड़तालीस क्षेत्र रहेगा, ऐसा ऐसा अड़तालीस जगह रहेगा, ठीक है। और उसमें से पॉइंट के बाद कितना है, चार है, पॉइंट के बाद में चार है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि एक जो गज है उसको दस भाग में बांट देंगे तो चार भाग भी और अड़तालीस भाग तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन एक वर्ग गज का जो चारवां हिस्सा है वो भी उसमें शामिल होगा, तब कहलाएगा वो एक डिसमिल ज़मीन, ठीक है। तो इस तरह से आप जान गए कि एक डिसमिल में अड़तालीस दशमलव चार वर्ग गज होता है। फिर कितना आया था उसमें, चार सौ पैंतीस दशमलव छः, चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग फुट आया था। अगर डी वर्ग कड़ी में बात करें तो एक हज़ार वर्ग कड़ी तो होता ही है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, तो इसीलिए आज हम वीडियो यहीं पर स्टॉप करते हैं। तो इसी तरह का वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद पड़े तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।